सबी को जाहिंद दोस्तों आप सबी का हार्दिक सोगत है जाहिंद रेक्शन्स पे तो आज हम आपके लिए बहुत ही जबदस्त और एक स्पेशल वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आप देखेंगे हम सब की चहिती आरजु काजमी जी को उनके स्पेशल गेस्ट होंगे मेरे ख हिंद जै भारत हमें जी आज बहुत टाइम के बाद हमारे और आपके बहुत ही फेवरिट अंबसेडर दीपक वोड़ा साब ने जॉइन किया है बहुत शुक्रिया सर थैंक यू सो मच हमेशा सर आपके साथ बात करके एवन टीवी चैनल्स पे भी बात करके बहुत कुछ सी पाकिस्तान की जिस तरह के आप देख रहे हैं आप पे हालात हैं और पी टी एम जो पस्तून मोमेंट है उसके भी जलसे हो रहे हैं लोगों को अरेस्ट भी किया जा रहा है साथ साथ बाकी चीज़ें जिस तरीके से पाकिस्तान में गरबट चल रही है एकॉनमी को लेके ले मेरा बहुत धर्म से बहुत गहरा संबंध है और मैं देख रहा हूँ आपने पीछे भी एक मूर्ती रखी हुई है और भगवान बुद्ध ने कहा था कि तीन चीजें कभी छुप नहीं सकती चांद सूरज और सच्चाई भारत का तो मौटो आप जानती है मुंड़का अपने सबसे पहले एक डिस्क्लेमर अपनी तरफ से देना चाहता हूं बेटा अपसे अर्ता अली इस घंटे में चंद्रया आंत्री चंद्रमा पर उत्रेगा तर इस नो डावट इट वी ए ट्रमेंड़स सुक्सेस अब कोई गरती नहीं होगी हमने सीख लिया विश्ली बार जो आ रहा हूं क्योंकि हमारी लाइंडिंग अपसे अर्तालीस घंटे तेईस ऑगस्ट छे बजे इस टी होने वाली और आल बी ग्लूट तो माई तेलेविशन से अब मैं क्यों जा रहा हूं यह महीं मैं बता देता हूं ता कि आपके सारे व्यूर्स को मानूर्स साल में मैं एक ब evaluation, not treatment. मुझे एक बड़ी अनोखी affliction है, it's called Binswanger's disease आपने नाम नही सुना होगा, it's a slow destruction of the brain. तो यह छे साल से I've been suffering, but my doctors in India who are the best in the world, यह मैं सचाही आपके सामने बेहां कर रहा हूं, they have managed to control it. Now you can't reverse it, there is no medicine, but it can be managed through exercise, through treatment, etc. And whenever I go to America with my brain images and so on, ओजे एकी चीज़ कहते हैं, that we are amazed at the Indian doctors, they are far superior to us. I say, well, there's no doubt about that, our doctors are really very good. So I'll be traveling and of course I'll come back. Now, जो आपने सवाल पूचा है समें Pakistan की हालत क्या है? It's a witch's brew, अंग्रेजी की एक कहाबत है. And it's a tragic comic circus. अब आपके एक प्राइम मिनिस्टर होते थे जिनने मैं तोशा खान कहता हूं, on a minor issue, कि डिक्लेर नहीं किया आपने गिफ्स, आपने पकेटके उनको जेल में डाल दिया है. He could have said, I'm sorry, I forgot, कर देते हैं. मेरे अपने करियर में कई बार हमको गिफ्स मिले हैं, हमारा ये सिस्टम है, हमारे भी एक तोशा खाना होता है, हम उसमें सरिंडर कर देते हैं. पर तोशा खाना उसकी असेस्मेंट करता है कि ये गिफ्स दो हजार का है, तीन हजार का, दस हजार का है, और फिर अगर दो हजार से हमारा वो सिस्टम होता है, जादा है, देन यू किन बाइट फर वोड़ेवर प्राइस, दे इवैलुएट, अदर्वाइस वो एक दो साल क के बाद ऑक्षन करते हैं, वो हमारा सिस्टम है, इन दे इंडिन फॉर्ण सवे, एक बार ते एक आरब शेख ने मुझे रोलेक्स घरी भी दी थी, वो तुरंत व शकान हमें बेज दी, जब उन्होंने कीमत बता है, मैंने कहीं आप ही रखें, मेरे पास इतने पैसे नहीं है ये खरीजने के लिए. So what we are seeing, ma'am, is a crisis आपके देश में. एक economic crisis है, उसके बारे में आप जानती है, एक political crisis है, एक social crisis है, एक religious crisis है. All this gets together and becomes a circus. Politically, तो आप मुझे बेहतर जानती हैं, क्या हो रहा है, किसी को जेल में डाल दिया है, किसी दूसरे को पकड़ रहे हैं, etc. Economic crisis, जब international monetary fund से bailout मिला था, 1.2 billion dollars, तो मैं सुनता था आपके चैनल, जी, मुबारक हो, मुबारक हो, हम बच गए. क्या बच गए? ये पैसा आपको व Finance Minister थे, रिष्टेदार, जो एक Chartered Accountant है, नाम मैं बूल रहता हूं, दर था शरूर करा, तो प्राइमिस्टर के लिगी कि IMF तो बहुत तफ टाइम दे रहा है हमारे Finance Minister को यहां तक, कि IMF बोले किस आदमी से हम बात नहीं करना चाहते हैं, हमारी meetings होगी, इसको बाहर बिठाओ भी आपके देश ने धरम को वैपनाइज किया है, मैं तो development economist हूँ, और फिर आप economics को रिलिजिएनाइज करने लगे, मैंने सुना है, इस former finance minister को कहते होए, कि जी मैं कुछ नहीं कर सकता, एकानूमी के लिए, इंशा आला सब ठीक हो जाएगा, हम भी बहुत, इसाखडार, हम भी बहुत मानते हैं सब धर्मों को, इसलाम को भी, अल्ला को भी, लेकिन शाइद वो एकॉनोमी में दखल नहीं देंगे, ये काम आपको अपने आप करना है, यूनो मैं आपको एक चीज बताता हूं, बेटा, जब मैं राजदू था इन सुडान, मैं पांच स है, I don't know if it's true, he says, जब मैं अगर आप मुझे अपने घर पे बुलाते हैं, दावत पे, अब मैं कहता हूं जी मैं आउंगा, तो मैं आउंगा, और जब मैं कहता हूं, इसका मतला मैं नहीं आउंगा, हम लोग नहीं करते, we use this as an excuse, so we don't wish to hurt you by saying के मैं नहीं आउंगा, बड़ी जब मैं नहीं चाहा, मतला हम आउंगा, बाला पे डाल रेते हैं, यह इससे कुछ जादा होने वाला नहीं, and this is a band-aid, और main चीज यह रहेगी कि आपकी exports और imports में बहुत फरक है, महंगाई तो आप जानते हैं, मुझे आपसे कहने की जूद नहीं, we are suffering also from price rise, इसी लिए पंद independence day, Prime Minister said, कि महंगाई का हम सामना कर रहे हैं, और हम थोस कदम उठा रहे हैं, we have banned export of non-basmati rice, wheat का export बहुत पहले बैं कर दिया था, और से भी बहुत कदम उठाए जा रहे हैं to increase production, etc. नेपाल हमारा पडुसी मुल्क है, अब हो हम से बहुत कुछ मांग रहा है, यह मांग रहा है वह मांग रहा है, बहुत से ऐसे देश हैं, जो हम से चीज़े मांग रहे हैं, वो, वी आपको एक चीज़ बताता हूं, आपको मेरी बेटी की उमर के है, 66-67 भारत में आकाल पडा लिया, बारिश नहीं हुए थी, two years, we were on the verge of famine, Mrs. Indira Gandhi अमेरिका गई थी, अनाज मां ले, और एक अमेरिकन पेपर, New York Times, आपने उसका नाम सुना है, कहता है, New Indian Leader Comes Begging, ऐसी चीज़े नहीं कहते हैं. And today we are the second largest producer of food in the world. ये पंजाब के फार्मर्स, यूपी के फार्मर्स, साथ के, सब लोगों ने मिल के ये काम किया, किसी खास व्यक्तिया कहले नहीं किया. We were also told not to eat on Mondays. आप शायर नहीं जानती, भूख क्या होती है, मैं जानता हूं, मुझ से पूछेगा. 104 दिन मैं भूखा सोया हूं, 1966-1967. मा तो मा होती है, मुझ से कहती थी, कि दीपक, खाले. But my father would tell her, इसको मत बोल, ये देश का बहुत दिवाना है, ये नहीं खाएगा. And I used to sleep hungry. 104 दिन बेटा, it's not easy. जब पेट में चुए कुटे थे, तो आसान नहीं होता था उस ताइम बेट. So, what I'm saying is that agriculture, which should have been one of the pillars of the Pakistani economy, it's practically non-existent. Because you keep milking a sector, उसमें investment नहीं करोगे, वो collapse कर जाएगा. फिर energy, energy की shortage ने आपकी industries को cripple कर दिया है. आप दोड़ गए थे चीनियों के पास, उन्होंने 5 वो plants बना दिया, वहाँ पर जिसे low hanging fruit of their, that con job, total con job, जिसे आप China-Pakistan exploitation, not exploitation, economic corridor कहते हैं, वो बना दिया, इतने महेंगे बनाए, जो पैसे वो ले रहे हैं, per unit, इतना महेंगा है. यह हमने देखा था, N.R.O. ने भारत में भी बनाया था, हमारा पहला private sector producer था, in the 90s, American company, और हमें बहुत बुली तरह से ठागा, we had to cancel the contract. और हमारा काफी नुकसान हुआ था, N.R.O.N. took us to court, हम हार गए, हमको पैसे देने पड़े, जो कुछ होना था, हम भी सीख गए उसके साथ, but thereafter, जो भी private producers, independent power producers, हमने सही तरह से किया, so energy is one area you have to focus on. फिर इतनी बड़ी फाज, मुझे ये नहीं मालूम आपको क्यूं चाहिए, किससे दुश्मनी है, आप 6 लाग हैं, 7 लाग हैं, 8 लाग हैं, 10 लाग हैं, किससे लड़ना चाहते हैं, इतना पैसा आप खर्च कर रहें, मेरे पास तो एक तरफ चाइना है, दूसरी तरफ हमारी संबन्द आपके साथ वैसे नहीं हैं, जैसे होने चाहिए थे, so I need my military, अब मैं ये भी सुनता हूँ, आपके चैनल पे, ओ जी, भारत ने तीन करोड की फॉज रखी हुए, सब्सक्राइब मेरे पास होती, तब ही तक दुनिया पे मैं हुकूमत करता हूँ, सब्सक्राइब मेरे पास 15 लाख स्कूल है, अमेरिका की अबादी 33 करोड की है, मेरे पास 34 करोड विद्यार्थी हैं, जिसमें से 52% आपकी तरह हमारी बेटिया हैं, we are very proud of the fact that our women are doing brilliantly, फिर जब ये पड़ जाती हैं, then they want control of their bodies, they become economically independent, इसलिह हमारा birth rate, we have now reached 1.7 in urban India, 2.3 in rural India, दो पे हम पाँचे हैं, जब की replacement rate 2.1 होता है, in other words, a woman who produces between the age of 18 and say 45, now the average reproduction number of babies she produces is 2, जब की 2.1 is the so-called replacement rate, and by 2030, हम लोग, we start declining, जब की अभी बच्चे कम पैदा होरे हैं, but we are also living longer, so literacy has reached 80 percent, जब ये होने लगता है, एक बहुत पुरान हमारे वेदों में भी लिखा हुआ है, कि आप एक पुरुष को पढ़ाते हो, तो आप पुरुष को पढ़ाते हो, आप एक दीवी को, which means a woman, दीवी को पढ़ाते हो, आप पूरे परिवार को पढ़ाते हो, this is what we have learnt in India, and I hope that Pakistan will understand, without education, it's not going to work. और आजकल भी हम उनको काफी सारे न्यूज चैनल पर देखते हैं, वो नौलेज का बंडार हैं, तो आशा करता हूं कि उनकी वीडियो को काफी पसंद आई होगी, इस वीडियो के बारे में जो भी आपके विचार हैं, आप अपने वीचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं, हमें आपके कमेंट्स के इंतजार रहेगा, और वीडियो पसंद आई है, तो उसे लाइक और शेर जरूर कर दें, और इक बार फिर चैनल पर नहे हैं, तो चैनल को सब्सक्क्राइब कर दें, ताकि हम आपके लिए ऐसी लेटेस्ट और इंटरस्टिंग वीडियो दिलाते रहें, तो चलिए, फिर मिलेंगे ऐसी किसी जवर्दस्त और स्पेशल वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिये, जय हिंद, जय भारत